Hi this is Amir Hanif. Hope आप सब खैरियत से होंगे आपका बिजनेस ग्रो कर रहा होगा। लास्ट वीडियो में हमने डिटेल से देखा था कि आप किस तरह से अपने Payoneer का सेटअप कर पाएंगे, किस वे से उसको क्रिएट करेंगे, साइन अप करेंगे, किस वे से आप डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे। तो इस वीडियो में अब हम देखेंगे कि आप किस तरह से अपने लिए USD डिटेल्स ले पाएंगे। जो वाइस आपको नहीं दे रहा उसके अल्टरनेटिव में आपको Payoneer USD की डिटेल्स दे रहा है कि आप अपने बिजनेस को स्टार्ट कर पाएँ यूएस मार्केट में और वर्ल्ड वाइड अपनी पेमेंट्स एक्सेप्ट कर पाएँ, या अपने किसी मर्चेंट से जैसे अमेज़न, स्ट्राइप या पेपाल से आपको विड्रॉ करना है तो वो आप इजी उस अकाउंट में कर पाएँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आपने किस तरह से अपने लिए USD डिटेल्स Payoneer से लेनी है जब आपका अकाउंट अप्रूव्ड हो जाए। तो स्क्रीन में चलते हैं, स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसेस को भी देखेंगे। आप एंड तक ज़रूर देखिए कि अच्छे से समझ पाएँ कि हमने किस तरह से USD के अकाउंट का सेटअप करना है। मैं मेरी स्क्रीन में अब आ चुका हूँ, तो मैं यहाँ पे प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन, आपका जब अकाउंट अप्रूव्ड हो जाएगा तो आपको ईमेल रिसीव होगी। ईमेल रिसीव होने के बाद आपके पास एक ईमेल आएगी कि आप अपने लिए USD की डिटेल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर ईमेल नहीं आती, आप अपने डैशबोर्ड में जाके आप वहाँ से डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन के बटन के ऊपर सिंपल क्लिक करूँगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आप अपने लिए Payoneer का सेटअप करना चाहते हैं तो Payoneer के सेटअप के लिए आपको पूरी वीडियो अलग से मिलेगी। उस वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उस वीडियो को आराम से देख लें। उस स्टेप के बाद आपको इस वीडियो की जरूरत पड़ेगी। साइन इन के बाद हमने जो सिक्योरिटी क्वेश्चन जिसको एक्सप्लेन किया था हमने फिर से लास्ट वीडियो में, आपने वहाँ पे जो सिक्योरिटी क्वेश्चन दिए होंगे वो आपसे Payoneer पूछ सकता है। तो आप यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस के जो आंसर्स आपने लिखे होंगे वो यहाँ पे ऐड करेंगे और सबमिट के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। हमने ऑलरेडी जो है वो USD के अकाउंट्स के लिए जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट कर दिया, लेकिन आपके पास रिक्वेस्ट अकाउंट का बटन आएगा डैशबोर्ड में जाने के बाद, आपने उसके ऊपर क्लिक करना है और नेक्स्ट के बटन के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपके पास यहाँ पे करेंसीज आएंगी, उसमें आपको USD की डिटेल्स नजर आएगी। तो मैं यहाँ पे वो एग्जांपल के तौर के ऊपर हम GBP को ले लेते हैं और फिर हमने नेक्स्ट के बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे review your request UK GBP और सबमिट रिक्वेस्ट के बटन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। अब हमारे पास जो जब रिक्वेस्ट सबमिटेड हो जाती है तो आप यहाँ पे देखें receiving account request new receiving account को लेने के लिए प्रोवाइड डॉक्यूमेंट्स हैं, we will verify your details हैं और लास्ट स्टेप गेट स्टार्टेड है। जब आपका अकाउंट वेरीफाइड हो जाएगा तो वो आप उसको स्टार्ट कर सकेंगे। हमारे हमसे ये पूछते हैं रिसीविंग अकाउंट क्वेश्चन ईयर। तो रिसीविंग अकाउंट क्वेश्चन ईयर को करने के लिए आपने करना क्या है, यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपके पास यहाँ पे स्क्रीन है जिसमें आप अगर अमेज़न सेलर है, हम इसको अमेज़न सेलर के लिए कर रहे हैं, तो आपने अगर करना क्या है तो आपने इसको सिलेक्ट करना है। अमेज़न सेलर का अकाउंट सबसे ईजिली अप्रूव होता है Payoneer और वाइस का। और इसके बाद अगर आपका कोई और भी बिजनेस है तो ये एक ट्रिक है जिसके साथ आप कर सकते हैं कि आपका अकाउंट जो है अप्रूव्ड हो जाए। बाद में आप कह सकते हैं, अगर वो आपसे पूछे कि आपका बिजनेस मॉडल कोई और था, आपने कोई और, तो आप कह सकते हैं कि आपने बिज़नेस मॉडल चेंज कर लिया, तो इसमें कुछ हर्ज नहीं है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं स्ट्रेटजी को। उसके बाद अगर आपके पास ऑथेंटिक वेबसाइट है जो बिल्कुल कंप्लीट है, क्योंकि अगर आपके पास वेबसाइट होगी वो उसके स्क्रीनशॉट मांगेंगे, आपकी डोमेन के ऑथराइजेशन मांगेंगे, तो अगर आपके पास है सब कुछ तो फिर आप अपनी डोमेन को ऑब्वियसली यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये एक ऑप्शन है आपके पास कि आप ईजिली अप्रूव करवाने के लिए अमेजोन का सहारा ले सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे अमेजोन को मैंने यूज़ किया कि मैं मार्केट प्लेस के ऊपर सेल करना चाहता हूँ। ये क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, इसके बाद आपके अकाउंट को अप्रूव करेंगे। तो उसके बाद select a category the best describe your line of business. तो मैं यहाँ पे आऊँगा और मैं रिटेल में जाके मैं रिटेल को एक्सेप्ट कर लूँगा। Select description of the most accurately describe what you do. तो मुझे यहाँ पे रिटेल में मैं कौन सी कैटेगरी में सेल्स कर रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे होम सॉरी स्क्रॉल करें नीचे, हमारे पास जो है वो हाउस होल्ड एंड आउटडोर्स है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद आपने आपसे पूछ रहा है कि briefly describe your business, for example who are your customers, what service और प्रोडक्ट्स डू यू प्रोवाइड. तो ब्रीफली डिस्क्राइब योर बिजनेस के आप हु आर योर कस्टमर्स, आपके कस्टमर्स कौन से हैं। तो हम यहाँ पे सिंपल लिख सकते हैं। तो अमेजोन मार्केट प्लेस सेलर मैंने लिख दिया सिंपल। अब मुझे यहाँ पे अमेजोन डॉट कॉम को ऐड करना है क्योंकि हम अमेजोन के ऊपर कर रहे हैं। अमेजोन डॉट कॉम मैंने लिख दिया। इसके बाद वो पूछ रहा है कि रिलेशन क्या है, what is your connection to the web page और यूआरएल प्रोवाइडेड। तो हमारा अदर में जाएंगे, अदर के बाद यहाँ पे लिख देंगे कि अमेजोन मार्केट प्लेस सेलर। तो उसके बाद मैं यहाँ पे अपने लिए what is your business average monthly payment volume, तो मैं यहाँ पे फाइव ज़ीरो वन से लेके टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड को सिलेक्ट करके सबमिट के बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब वो यहाँ पे मुझे आ, कुछ वेट लेंगे ऑब्वियसली। तो बैक टू रिसीविंग अकाउंट्स, ये भी we will verify your details के ऊपर है। यहाँ पे congrats, you can start using your receiving accounts. तो take the quick tour to see how to use them. तो मैं यहाँ पे नो थैंक्स करता हूँ। अगर आपको टूर करना है तो आप कर सकते हैं कि आप किस तरह से यूज़ करें। USD डिटेल्स जो है वो अभी भी देखें, अभी भी ये आपको शो हो रहा है कि अभी आपका टाइम इसको भी अप्रूव करने में कुछ टाइम लगेगा, लेकिन हो जाएगा। अप्रूव्ड अकाउंट में अगर आप जाएं तो आप देखें कि आपको यूके की जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पे मिल गई हैं। जब आपका पेंडिंग में जो USD अकाउंट है, जब ये भी कंप्लीट हो जाएगा, इसकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी, तो आपका अकाउंट ये भी अप्रूव्ड अकाउंट्स में यहाँ पे आ जाएगा। तो इस वे से आप अपने लिए अकाउंट्स की डिटेल्स को ले सकते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा कि जब आपका अकाउंट दोनों अप्रूव्ड हो जाएंगे तो आपने अपने डैशबोर्ड में जाना है। तो डैशबोर्ड में बैंक्स एंड एक्सटर्नल कार्ड्स में जाएंगे आप, वहाँ पे रिसीविंग अकाउंट्स में आपको आपके बैंक की डिटेल्स मिलेंगी, USD की भी और GBP की भी। तो अगर आपके अकाउंट की डिटेल्स आपको चाहिए तो यहाँ पे आपके बैंक्स के नेम, आपका सोर्ट कोड, अकाउंट नंबर और आपकी कंपनी का नेम यहाँ पे अवेलेबल होगा। यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस हैं जिसमें आप आप इसको यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया, आप इस गाइडलाइंस को ज़रूर पढ़िएगा। मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो यहाँ पे क्रॉस लगा हुआ है, payments from personal bank account will be declined. आपकी कोई भी पेमेंट अगर पर्सनल अकाउंट से आएगी तो ये Payoneer उसे डिक्लाइन कर देगा। उसका रीज़न क्योंकि आपने Payoneer बिजनेस सेटअप किया है, आप एक और अकाउंट सेटअप कर सकते हैं जो पर्सनल अकाउंट के लिए आप दोबारा से एप्लीकेशन एक दूसरी ईमेल के साथ और एक दूसरे नंबर के साथ कर सकते हैं, तो उसमें आप पर्सनल अपने जो है आप ट्रांजैक्शंस करवा पाएंगे, लेकिन इस बिजनेस Payoneer अकाउंट में आपको अलाउ नहीं है। तो सेकंड आप है transactions made from a bank account in your name will be declined. For example मेरे कंपनी का नाम है micahguru formations INC, मैं किसी और कंपनी से micahguru formations INC से दोबारा डिपॉजिट करवाऊंगा अपने अकाउंट में, तो जो पेमेंट है वो नहीं आएगी, वो डिक्लाइन कर देगा, वो वापस रिटर्न कर देगा बैंक को, बैंक में वापस आपके चली जाएगी। उसका रीज़न क्योंकि आप खुद से Payoneer के अंदर टॉपअप नहीं कर सकते, आप इसकी पेमेंट रिसीव कर सकते हैं दूसरे बिजनेसेस से, अमेजोन से, स्ट्राइप से, पेपाल से, लेकिन आप अपनी कंपनी के नेम से किसी भी तरह से ट्रांजैक्शंस इस अकाउंट में टॉपअप नहीं करवा पाते। सिंपल इन्होंने बताया कि आपकी जो पेमेंट है वो BACS के थ्रू या faster पेमेंट के थ्रू जाएगी। फॉर रिसीविंग पेमेंट की फ़ी क्या होगी और ट्रांसफ़र यूजली एक से तीन दिन में जाएगा और international bank transfers are not supported. तो इंटरनेशनल बैंक ट्रांसफ़र्स जो हैं वो सपोर्टेड नहीं होंगे। इसमें आपको करना क्या होगा कि आपको यूके के लोकल बैंक से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांजैक्शंस करवाना अलाउ होगी। अगर आपको यूएई से करवाना तो यूएई का अकाउंट आपको Payoneer देता है, उसको एक्टिवेट कर लें जैसे हमने किया, और आप अपने यूएई में अकाउंट जो यूएई की करेंसी है दरहम में, आप उसमें अपनी जो पेमेंट है ले सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। अगर आपको USD में चाहते हैं, USD में आपकी डिटेल हो, तो मैं आपको USD का अकाउंट डिटेल यहाँ पे शो करवा देता हूँ। अगर आप कह रहे हैं कि आपको USD की डिटेल चाहिए तो अब ये बैंक जो है ये लोकल ट्रांसफ़र को आप देखिएगा, मैं आप एक only payment for business transactions from business account are supported. The beneficiary name address used for the transfer must match the account holder name and address in your Payoneer account profile. Payment from personal bank account will be declined. Transaction made from a bank account in your name will be declined. तो यहाँ पे भी सेम प्रोसेस है और international bank transfer are not supported. तो आप नॉर्मल जो आपके बैंक हैं, जो यूएस के अंदर के बैंक है, आप वहाँ से ट्रांजैक्शंस करवा सकते हैं। सिंपल वीडियो थी कि आप किस तरह से Payoneer के अंदर अपने लिए बैंक का सेटअप करेंगे, GBP, USD, UAE, Australian, तो ये सिंगापुर, ये सारी बैंक डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, लेकिन ये सारी की सारी लोकल ट्रांजैक्शंस को सपोर्ट करेंगी। जिस कंट्री में आप बिजनेस कर रहे हैं उसी कंट्री में ये आपको सपोर्ट करेगी। ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो please don't forget to subscribe my channel and hit the like button और बेल के आइकन को जरूर प्रेस करिएगा कि आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़।